जय गुरु, नमस्कार, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और अभी का समय हो रहा है मॉर्निंग का आठ बज रहा है और हस्बैंड और बाबू गई है स्कूल। बाबू को स्कूल लेके गए हैं हस्बैंड, तो बाबू स्कूल गई है और मेरा इधर का सारा काम भी हो चुका है। मॉर्निंग का झाड़ू पोछा सब कुछ हो चुका है, बट खाना अभी नहीं बना है, तो अभी मैं नहा के आई हूँ, पूजा कर रही थी। ब्लॉग को मैंने यहीं से स्टार्ट किया है आज और नहा धो करके पूजा कर रही हूँ और उसके बाद अभी आ गई हूँ, थोड़ा बाल वाल भी झाड़ लेते हैं। उसके बाद मैं आ गई हूँ फिर किचन पे। किचन में आज बहुत टाइम से मैं, मुझे सोचने में ही बहुत टाइम लग गया, क्योंकि रात में अगर सोच लो ना तो मॉर्निंग में थोड़ा सुबह सुबह हल्का लगता है कि चलो ये चीज़ तो बनाना है, फिक्स हो जाता है। लेकिन अगर रात में ना सोचो ना तो सुबह सुबह थोड़ा टेंशन हो जाता है कि क्या बनाऊँ क्या बनाऊँ, ऐसा सोचने में कुछ टाइम लग जाता है। तो आज वही हो गया था मेरे साथ, सुबह सुबह सोचने में ही लग गया बहुत टाइम मुझे, क्या बनाऊँ करके सोच रही थी। फिर जब फ्रिज खोली तो मुझे याद आया कि पनीर है हमारे पास, तो पनीर ही बना लेते हैं। और पनीर भी बना था कैसे जानते हैं, हम लोगों को कल दूध लाए थे, तो दूध ला करके जैसे ही गर्म किया सारा दूध एक साथ ही फट गया। फट गया तो उस सोचे फटा हुआ दूध को क्या करें, ऐसे वेस्ट तो करना नहीं है, तो उसको पनीर ही बना लिए। एक कपड़ा में छान के रख दिए थे, तो उसका सारा पानी जब गर गया तो फिर उसको फ्रिज में रख दिए थे। तो कल फ्रिज में रख दिए तो कल ही सोच लिए थे कि मॉर्निंग में पनीर बनाएंगे, लेकिन सुबह सो के जगह तो फिर भूल गए कि पनीर भी है हमारे पास बनाने के लिए। इतना टेंशन होता है ना, इतना काम हो जाता है कि भूल जाते हैं कभी-कभी, कुछ कुछ बातें माइंड से ही निकल जाता है। तो सुबह सो के जगह तो वही भूल गए थे, फिर जब फ्रिज खोले तो फिर मुझे समझ में आया हमारे पास तो पनीर है, तो चलो पनीर ही बना लेते हैं। तो एक साइड दिए हैं अभी दाल और एक साइड परवल और आलू का भुजिया बनाएंगे, सूखा सूखा वाला फ्राई परवल और आलू का। उसके बाद बनाएंगे पनीर का सब्जी, फिर बनाएंगे पनीर और एक साइड चावल देंगे। तब तक हस्बैंड भी आ जाएंगे। तो मेरा अभी तो आठ ही बजा है, हस्बैंड तो दस बजे तक ऑफिस जाएंगे, तब तक तो मेरा सारा कुछ कंप्लीट हो जाएगा। परवल आलू का फ्राई पहले निकाल लेते हैं, उसके बाद पनीर का, तब तक पनीर का मसाला वसाला सारा कुछ मैं रेडी करके रखती हूँ। और पनीर हमारा इतना अच्छा बना था ना, मार्केट का पनीर से ज़्यादा ही अच्छा बना था हमारा घर का पनीर। वैसे भी ना घर का पनीर बने, घर में दूध, घर में दूध फटा के अगर पनीर बनाया जाता है वो पनीर का टेस्ट अलग होता है, वो पनीर ज़्यादा ही टेस्ट लगता है खाने में। और मार्केट का पनीर में उतना ज़्यादा टेस्ट नहीं लगता, उतना ज़्यादा अच्छा नहीं होता है। वैसे पनीर हमारा बहुत ही अच्छा बना था और बहुत पूरा मार्केट से भी ज़्यादा अच्छा, क्या बताएँ। मार्केट से भी पनीर आने के बाद ना देखने से ही पता चल जाता है कि कौन सा पनीर अच्छा होगा, कौन सा पनीर ख़राब होगा। क्योंकि मार्केट में भी कभी-कभी तो पनीर आता है, मार्केट से भी कभी-कभी कुछ बहुत ही ज़्यादा दिनों का पनीर होता है ना, वो एकदम बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है खाने में। कभी-कभी तो अच्छा भी मिल जाता है, कभी-कभी ख़राब भी हो जाता है। लेकिन हमारा जो घर का पनीर होता है ना वो कुछ ज़्यादा ही टेस्ट होता है और प्योर ताज़ा भी होता है, प्योर दूध का अच्छा बनता भी है।
तो अभी मैं कर रही हूँ आलू को थोड़ा उबाल लिए थे, बस दो ही आलू को उबाले हैं, वो दो आलू को उबाल के उसको फ्राई कर लेते हैं। उसके बाद आलू को फ्राई करके निकाल लेंगे फिर, और शिमला मिर्च जो हमारा टमाटर है, प्याज है, वो सारे को फ्राई करेंगे। और आज थोड़ा पनीर को थोड़ा सोच रहे हैं अच्छे तरीके से बनाए, अच्छे से बनाए, थोड़ा स्पेशल बनाना चाह रहे हैं। अभी तो टमाटर का भाव कुछ ज़्यादा ही बढ़ा हुआ है तो मैं ना आधा टमाटर ही काटी थी कि आधा टमाटर ही डाल दूँगी। तो हस्बैंड उधर से डांटने लगे, हस्बैंड तब तक आ गए थे स्कूल से। तो हस्बैंड भी गुस्साने लगे मुझे कि आधा टमाटर से क्या होगा तो पूरा डालने में तुमको क्या प्रॉब्लम होता है, लाता हूँ मैं खरीद के, तुमको ही प्रॉब्लम होता है करने में। तो वो गुस्साने लगे तो इसलिए मैं पूरा टमाटर को डाल दी काट के। मुझे तो लग रहा था आधा ही डालूँ, आधा रख देती हूँ, फिर शाम में कुछ सब्ज़ी बनाऊँगी तो फिर उसमें डाल दूँगी आधा। तो ऐसा अब भी टमाटर ना ऐसा हो रहा है कि आधा आधा खाया जा रहा है। इस पनीर को फ्राई करके निकालने के बाद आलू को भी फ्राई करके निकाल चुके और प्याज को हल्का सा ब्राउन किए हैं, हल्का सा ब्राउन करके निकाल लिए हैं उसको। जब प्याज हमारा ठंडा हो जाएगा, प्याज और लहसुन है इसमें, जब थोड़ा सा हल्का ठंडा हो जाएगा तो फिर इसको ग्राइंड करेंगे और थोड़ा ठंडा होने देते हैं तब तक हमारा और जो भी मसाला रेडी करना था वो सारे को मैं रेडी कर ली तब तक। फिर उसके बाद मेरा प्याज भी ठंडा हो चुका था, उसको भी ग्राइंड कर ली हूँ। अब मैं बनाऊँगी, अब मैं बनाऊँगी ग्रेवी के लिए मसाला रेडी। तो अब मैं फिर से गैस पे कढ़ाई को चढ़ा दिए हैं और अब इसमें कढ़ाई में डाले तेल, सरसों का तेल। मुझे ना सरसों का तेल ज़्यादा अच्छा लगता है, थोड़ा सरसों का तेल से जो सब्ज़ी बनता है ना उसका टेस्ट थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है। तो वैसे मैं रिफाइंड ऑयल ना सिर्फ जैसे पूड़ी हुआ, पराठा, पापड़ छानना, ये सब कुछ छानने का काम होता है ना, जैसे पराठा बनाना होता है तो ये सब में रिफाइंड ऑयल यूज़ करते हैं। लेकिन सरसों का तेल सब्ज़ी जितना भी बनता है तो सारा में सरसों का तेल ही यूज़ करते हैं। तो अब डाले हैं तेल में थोड़ा सा खड़ा मसाला और लाल मिर्च और जीरा, ये सारा हमारा चटक गया। उसके बाद डाले जो प्याज को ग्राइंड करके रखे थे, प्याज और लहसुन को, वो सारा प्याज को डाल दिए। जब ये हमारा थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा तो तब तक मैं टमाटर को भी ग्राइंड कर लेती हूँ। जो टमाटर काट के रखी हूँ तो उसको भी ग्राइंड कर लेते हैं, तब तक हमारा मसाला रेडी हो रहा है। बाबू ऐसे स्कूल से आ गई है, हस्बैंड भी आ गए हैं और हस्बैंड बोल रहे हैं जल्दी जाना होगा आज मुझे ऑफिस, जल्दी बनाओ। और जल्दी जल्दी में थोड़ा लगे हुए हैं। टमाटर को भी ग्राइंड जो किए थे वो टमाटर को भी इसमें डाल दिए हैं। अब एक साथ थोड़ा फ्राई करेंगे इसको। और हस्बैंड चले भी गए हैं नहाने के लिए Sanvi बाबू को लेकर। बाबू को ना पहले मॉर्निंग में सुबह स्कूल भेजते थे नहला के, लेकिन जब से उसका तबीयत ख़राब हो गया ना तो और सुबह सुबह नहला के स्कूल नहीं भेजते हैं। वहाँ से आने के बाद पापा के साथ वो नहाती है, मैं तो नहा लेती हूँ पहले उनसे। तो जिस दिन अगर मैं नहीं नहा पाती हूँ, थोड़ा लेट होता है मुझे नहाना में, नहाने में सॉरी, तो उस दिन Sanvi मेरे साथ नहाती है, नहीं तो अदरवाइज़ अधिकतर वो पापा के साथ ही नहा लेती है। तो हस्बैंड को लेट हो रहा था तो हस्बैंड भी मुझे आ गए थे कुछ कुछ हेल्प करने के लिए थोड़ा। और आज मैं मसाला में थोड़ा काजू डाल के आज मैं पनीर बनाऊंगी, काजू वाला ग्रेवी बनाएंगे। तो मसाला हमारा रेडी है। मसाला में जो भी हमारा बेसिक सा मसाला था वो सारे को डाल दिए हैं। और मुझे सब्ज़ी बनाने में इधर थोड़ा सा लेट हो रहा था तो हस्बैंड उधर मुझे चावल धो के दे दिए थोड़ा।
ताकि जल्दी बन जाए। तो चावल भी हमारा बाकी था बनना तो इधर चावल भी एक साइड दे दिए हैं। और फिर मसाला जब हो गया तो उसमें डाल दिए शिमला मिर्च, जो हमारा थोड़ा सा शिमला मिर्च था कटा हुआ वो भी डाल दिए। और जो फ्राई किया हुआ आलू है अब उसको भी डाल देंगे। और फ्राई किया हुआ आलू ना जो भी था तो आधा उसमें से निकाल लिए Sanvi के लिए दाल और आलू के साथ, फ्राई आलू के साथ Sanvi खा लेगी चावल। और ये जो दो चार पीस था तो उस वो सबको मैं इसमें डाल दी। अब इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा पानी और ये सारा पानी को डालने के बाद फिर इसमें ऐड कर देते हैं पनीर, जो भी पनीर है हमारा फ्राई है और दो तीन पीस पनीर रख दिए Sanvi के लिए। अब इसको ढक के पाँच मिनट के लिए ढक के छोड़ देते हैं मेरे गैस के मीडियम हीट पे और ये हमारा तब तक पकेगा और जब तब तक हमारा किचन का जो भी काम है वो सारे को तब तक कर लेते हैं। और काजू जो था हम काजू को भी ग्राइंड करके निकाल लिए हैं। अब काजू को लास्ट में डालेंगे, ग्रेवी में डालेंगे। तो तब तक हमारा जो भी छोटा मोटा बर्तन वर्तन है वो सबको धो लेते हैं। और चावल भी हमारा खोल रहा है, चावल भी बन रहा है, तब तक हस्बैंड नहा के आएँगे और मेरा सारा खाना भी रेडी हो जाएगा। और वैसे भी आज आप लोगों को हम बताने वाले हैं कि हम इन्हें YouTube के Payment से हस्बैंड के लिए कोई गिफ्ट ख़रीदा है। क्या गिफ्ट ख़रीदी हूँ मैं, ये चीज़ आप लोगों को आज दिखाएँगे। और ये सच है, YouTube के Payment से मैं पहली बार हस्बैंड के लिए कुछ ख़रीदी हूँ तो वो चीज़ आप लोगों के साथ आज शेयर करेंगे। तो पहले खाना बन जाए, क्योंकि आज बहुत जल्दी जल्दी में हस्बैंड पहले से ही बोल के रखे थे मुझे जल्दी जाना है ऑफिस, तो उसके लिए मुझे जल्दी जल्दी करने में है। पहले खाना बन जाए फिर आप लोगों को आराम से दिखाती हूँ मैं क्या गिफ्ट खरीदी हूँ। और हमारा सब्ज़ी देखिए बन के रेडी है। फिर इससे अब इसमें जो काजू हमारा ग्राइंड किया हुआ था वो काजू वाला पानी को मैं इसमें डाल दी हूँ और हमारा सब्ज़ी बनकर रेडी है। बहुत ही सब्ज़ी अच्छा लग रहा है और हमारा सब्ज़ी टेस्टी भी बहुत ज़्यादा हुआ था, अच्छा भी बना था सब्ज़ी। आप लोग देख ही सकते हैं सब पनीर का सब्ज़ी हमारा बहुत अच्छा बना था। तो खाना तो हमारा रेडी हो गया है, चावल थोड़ा बनने के लिए लेट है तो हमारा तब तक हमारा बर्तन भी सारा हो गया, किचन भी साफ़ सफाई हो गया और चावल बन चुका है। जो चावल को पहले उसका मार निकाल देते हैं और हस्बैंड को खाना खिला के ऑफिस जब हस्बैंड चले जाएंगे तो हम मुझे सुकून सा मिलेगा थोड़ा, क्योंकि हस्बैंड ऑफिस जब निकल जाते हैं ना तो मुझे थोड़ा राहत सा मिलता है, चलो चले गए, अब जो भी काम होगा आराम आराम से करेंगे, क्योंकि उनको जाना होता है ना तो बहुत जल्दी जल्दी में लगे रहते हैं, ये करो वो करो जल्दी जल्दी करो ताकि उनको टाइम पे निकाल पाए। तो चलिए हस्बैंड चले गए हैं ऑफिस और चलिए आप लोगों को दिखाते हैं कि मैं क्या गिफ्ट ली हूँ हस्बैंड के लिए मंगाई हूँ। तो ये देखिए ये ऑनलाइन आया है हस्बैंड के लिए और हस्बैंड को पता भी नहीं था कि मैं मंगाई हूँ, जब आया तो उनको दिए थे और बर्थडे में ही दिए थे। आप लोगों को बर्थडे का ब्लॉग आप लोगों के साथ शेयर की थी मैं। तो ये है स्मार्ट वॉच हस्बैंड के लिए मैं मंगाई हूँ YouTube के Payment से। तो हस्बैंड को बहुत ही ज़्यादा पसंद आया और आप लोगों को वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट में बताइएगा। प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए।